हम जानने वाले हैं कि emi calculator application क्या है, क्या सच में इससे loan वगैरह हमें मिलेगा या फिर नहीं। तो सबसे पहले देखो, जब भी आप लोग इसे फर्स्ट टाइम ओपन करोगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो हम जानेंगे कि आखिर में इसे हम कैसे यूज कर सकते हैं और क्या-क्या सारी चीज़ें इसके अंदर दी गई है। तो इसे यूज करते समय आपको कुछ ऐसा एड्स वगैरह आपको देखने को मिल सकता है। तो इन एड्स को आपको क्या करना है कि यहाँ से कट कर लेना है। मैं क्या कर लेता हूँ, इस भी एप्लीकेशन पे वीडियो आ चुकी है, आप लोग सर्च करोगे तो वीडियो मिल जाएगी। तो सबसे पहले तो हम इस सब ऐड को कट कर लेते हैं। कट करने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा है, आपको सारा नेक्स्ट करते जाना है। जैसे जैसे नेक्स्ट करोगे तो डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद बोल रहा है कि, अ, सिलेक्ट योर नंबर, मतलब कि आप अपना, अ, जो नंबर है उसे सिलेक्ट कर सकते हो या फिर ऑटोमेटिक भी रख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद बोल रहा है कि, अ, सिलेक्ट, मतलब कि आपका जो प्लेसेस है उसके हिसाब से आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद अलाउ कर देना। अलाउ करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि गाइस इस एप्लीकेशन के अंदर जो ये loan ऑप्शन दिया गया है कि आपको इसमें loan मिलेगा या फिर आप लोग केवल कैलकुलेट कर सकते हो। तो देखो गाइस, मैं आपको क्लियर कर दूं कि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि आपको loan प्रोफाइल है, एडवांस ईएमआई है, उसके बाद क्विक, अ, क्विक कैलकुलेटर है, अलग-अलग सारी चीज़ें हैं। तो loan प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे मुझे कुछ भी चीज़ें यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। अगर आप लोग यहाँ पे loan प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे आप लोग अपना loan ऐड कर सकते हो, जैसे कि loan का name, loan account, account number, उसके बाद बैंक, सारा कुछ डालने के बाद यहाँ पे सेव कर सकते हो और अपनी प्रोफाइल वगैरह हमेशा चेक करते कर सकते हो। उसके बाद अगर बात करते हैं क्विक कैलकुलेटर की, तो यहाँ पे आपको एक चीज़ मिल जाता है EMI amount period interest. मतलब आप लोग यहाँ से जो है ना कि गाइज आप लोग अपने हिसाब से आपने कितना loan ले रखा है, आप लोग यहाँ पे डालकर इंटरेस्ट रेट डालकर सारा कुछ यहाँ पे देख सकते हो। आठ मंथ्स, आठ साल, नौ साल, दो साल के लिए। तो यहाँ पे आपका टोटल अमाउंट भी बता देगा कितना आपका मंथली रहने वाला है, पीरियड टाइम कितना है, इंटरेस्ट आपका कितना लग रहा है, कुछ इस तरीके से आपको ये बता देगा। मेरा कहने का मतलब ये है कि इस एप्लीकेशन के अंदर आप लोग जो है ना कि बहुत ही आसानी से किसी भी loan का इंटरेस्ट या फिर कुछ भी आप लोग कैलकुलेट कर सकते हो, देख सकते हो कि आपको कितना loan ब्याज कितना मतलब आपका लग रहा है। यही सारी चीज़ें हैं इस एप्लीकेशन के अंदर। ज़्यादा कुछ अगर आप लोग सोच रहे हो इसके अंदर तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे नहीं है। फिर भी अगर आपके माइंड में कोई डाउट रहता है तो आप लोग इस तो यहाँ पे कमेंट में पूछ सकते हो, मैं आपको इजीली रिप्लाई दे दूंगा। हाँ, अगर आपको loan चाहिए तो एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है क्रेडिट बी एप्लीकेशन। अगर आप लोग प्ले स्टोर पर सर्च करोगे तो मिल जाएगी और बहुत ही आसानी से उससे डाउनलोड करके उसमें loan के लिए अप्लाई कर सकते हो।